Hello everyone, welcome back to current affairs by Ravi YouTube channel. और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे 29 October 2024 से जुड़े आपके इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस। डेली बेसिस पे हम 12 क्वेश्चंस को कवर करते हैं विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स, और बाकी भी आपकी क्वेश्चन पिक की जिस प्रकार की टाइप रहती है उससे जुड़े हम पिछले Current Affairs के क्वेश्चंस का क्विक एंड फास्ट रिवीजन करते हैं। अगर किसी स्टेट की बात आती है तो हम स्टेट से रिलेटेड स्टैटिक पार्ट देखते हैं, और अगर हमें स्टेट से रिलेटेड Current Affairs के क्वेश्चंस कवर करने रहते हैं तो वो भी हम करते हैं। काफ़ी सारे अन्य भी मैं आपको स्टैटिक पार्ट्स कवर करवाती हूँ केवल एक ही लेक्चर में, तो वीडियो आप ओवरऑल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहती है। वीडियो के साथ आपने शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। हमारी वीडियो की जो है फ्रेंड्स स्टार्टिंग होती है पिछले डे के रिवीजन के साथ, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो प्रथम वैश्विक प्रकृति संरक्षण सूचकांक 2024 में भारत रहा है 176 रैंक पे, और इसमें जो नंबर 1 पे रहा वो रहा लग्जमबर्ग, नंबर 2 पे एस्टोनिया, नंबर 3 पे Denmark. Environment ship index platform पर सूचीबद्ध होने वाला भारत का पहला बंदरगाह रहा है मोरमुगांव बंदरगाह। एशिया स्वच्छ ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का जो सम्मेलन है फ्रेंड्स, इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? सिंगापुर में, और इसका थीम था नीति, वित्त और प्रौद्योगिकी का एकीकरण, जलवायु कार्रवाई और स्थिरता को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है October 2024 में डॉक्टर नीना मल्होत्रा को किस देश में भारतीय राजदूत अपॉइंट किया गया है? राइट आंसर स्वीडन है। और एक्सिस बैंक के नए एमडी एंड सीईओ बन गए हैं अमिताभ चौधरी। एशियाई विकास बैंक जो है फ्रेंड्स, इन्होंने असम में 500 मेगावाट सौर संयंत्र के लिए 434 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है। October 2024 में खेल मंत्रालय ने जो है निम्न में से कौन सा पुरस्कार बंद कर दिया? ध्यानचंद लाइफ टाइम अवार्ड जो है ये बंद कर दिया गया है खेल मंत्रालय द्वारा। चाणक्य रक्षा संवाद 2024 का समापन समारोह आयोजित हुआ नई दिल्ली में, और इसका थीम था राष्ट्रीय निर्माण के प्रेरक तत्व, व्यापक सुरक्षा के माध्यम से विकास को प्रोत्साहन। विश्व दृश्य श्रव्य विरासत दिवस जो है ये हमने सेलिब्रेट करा है 27 October को। October 2024 में एशियाई सुनहरी बिल्ली जो है ये असम के किस राष्ट्रीय उद्यान में देखी गई? राइट आंसर is मानस राष्ट्रीय उद्यान में। October 2024 में प्रसिद्ध गुसाडी लोक नर्तक और पद्मश्री कनक राजू का 84 इयर्स की आयु में निधन हो गया। इन्हें किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? राइट आंसर है 2021 में। NTPC और भारतीय सेना सतत बिजली आपूर्ति के लिए किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में सौर हाइड्रोजन माइक्रोग्रिड स्थापित करेगी? राइट आंसर है लद्दाख में। देखिए हमारे सेशन की तरफ आने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको हमारी ई बुक्स बाय करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। यहाँ पे आपको लास्ट 9 मंथ्स की Current Affairs की ई बुक, जी के जी एस की ई बुक और इसके अलावा आपको मंथली वाइज Current Affairs की ई बुक मिल जाती है इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में। फ्री पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे जुड़िए, Current Affairs By Ravi नाम से है, और मोबाइल एप्लीकेशन हमारा जरूर इंस्टॉल कीजिए, रवि जी के ऐप के नाम से है। ई बुक्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। बाकी मैं इसके बारे में आपको डिटेल में वीडियो के एंड में बताऊंगी। तो सेशन का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, NAFED के नए प्रबंध निदेशक और CEO जो हैं वो कौन बने?
आपका right answer option number B है फ्रेंड्स, दीपक अग्रवाल। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने उत्तर प्रदेश कैडर के 2000 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी दीपक अग्रवाल को national agriculture cooperative marketing federation of India limited का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है। इनका कार्यकाल पाँच साल के लिए होगा और ये जो संगठन है फ्रेंड्स, इसका ये भारतीय कृषि क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसका मुख्य उद्देश्य किसानों को उनके उत्पाद का उचित मूल्य दिलाना और बाजार तक पहुंच में सहायता करना है। अगर हम बात करें एन ए एफ ई डी की तो इसका फुल फॉर्म होता है national agriculture cooperative marketing federation of India limited, जिसकी स्थापना 2 अक्टूबर 1958 को हुई थी और मुख्यालय है नई दिल्ली में। क्वेश्चन में जो हमारी क्वेश्चन की टाइप है ये नियुक्तियों से जुड़ी हुई, तो आइए पिछले आपकी नियुक्तियों से जुड़े हुए क्वेश्चंस का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर लेते हैं। तो सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक बन गए हैं अमृत मोहन प्रसाद। भारत के नए वित्त सचिव बन गए हैं तुहिन कांता पांडे। फ्रेंड्स वहीं हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के नए सीएमडी अपॉइंट हो चुके हैं डीके सुनील। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो के नए प्रमुख बन गए हैं आलोक रंजन। भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ के नए अध्यक्ष बन गए हैं कलिकेश नारायण सिंह देव। भारतीय वायुसेना के नए प्रमुख कौन बन गए हैं? Amarpreet Singh. National aluminium company के नए सीएमडी बन गए हैं बृजेंद्र प्रताप सिंह। नैस्कॉम की नई अध्यक्ष बन गई है सिंधु गंगाधरण। लोक लेखा समिति की नई अध्यक्ष बन गई है के सी वेणुगोपाल और यूपीएससी की नई अध्यक्ष बन गई है प्रीति सूदन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, केंद्र सरकार ने किस वर्ष में जनगणना शुरू करने का जो है फैसला किया है? Right answer option number C रहेगा 2025 में जो है फ्रेंड्स केंद्र सरकार द्वारा जनगणना शुरू करने का फैसला लिया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो केंद्र सरकार जो है ये 2025 में लंबे समय के प्रतीक्षित के बाद जनगणना अभ्यास शुरू करने जा रही है। इस जनगणना को 2026 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। ये जनगणना जो है फ्रेंड्स की मूल रूप से 2021 में होनी थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन के चलते जो है इसमें देरी हुई और जनगणना पूरी होने के बाद बीजेपी के नेतृत्व वाली सरकार लोकसभा सीटों के परिसीमन अभ्यास की शुरुआत करने की योजना बना रही है, जिसे कि 2028 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक ने किस गवर्नर को लगातार दूसरे वर्ष सेंट्रल बैंक रिपोर्ट कार्ड 2024 में ए प्लस ग्रेड का पुरस्कार जो है वो मिला है? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, शक्तिकांत दास को। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो फ्रेंड्स भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास जो हैं इन्हें अमेरिका की पत्रिका जिसका नाम है ग्लोबल फाइनेंस, इन्होंने जो है शीर्ष केंद्रीय बैंकर का इन्हें दर्जा दिया है। ये लगातार इनका दूसरा वर्ष है जब गवर्नर शक्तिकांत दास जो है ये विश्व स्तर पर शीर्ष केंद्रीय बैंकर का दर्जा इन्हें मिला है। ये सम्मान ग्लोबल फाइनेंस द्वारा अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में आयोजित एक कार्यक्रम में दिया गया।
तो आरबीआई की गवर्नर शक्तिकांत दास जी को जो है फ्रेंड्स 2024 में ए प्लस ग्रेड का अवार्ड मिला है, ठीक है, दूसरे वर्ष लगातार। और आरबीआई के बारे में जानते हैं, आरबीआई जो है ये भारत का केंद्रीय बैंक और नियामक निकाय है जो कि भारतीय बैंकिंग प्रणाली के लिए नियमन के लिए जिम्मेदार है। बात करें इसके मुख्यालय की तो वो मुंबई में है और इसकी स्थापना एक अप्रैल 1935 को की गई थी। गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास जी। प्रथम जो गवर्नर थे आरबीआई के friends, reserve bank of India के, वो थे सर ओसबोर्न स्मिथ। और प्रथम जो भारतीय गवर्नर थे आरबीआई के, उनका नाम था चिंतामन द्वारकानाथ देशमुख। करंट में आरबीआई के चार उप गवर्नर्स हैं जिनके नाम हैं M Rajeshwar Rao, Swaminathan J, T Ravishankar, doctor M D Patra. Next आपका क्वेश्चन है, आईआईएम शिलोंग ने स्टेम कार्यक्रम के माध्यम से पूर्वोत्तर में उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए किस बैंक के साथ साझेदारी की? Option number A is the correct answer, Bharatiya Laghu Udyog Vikas bank, जिसे कि सिडबी कहते हैं, इसके साथ जो है फ्रेंड्स साझेदारी करी है आईआईएम शिलोंग ने स्टेम कार्यक्रम के माध्यम से पूर्वोत्तर में उद्यमशीलता को बढ़ावा देने के लिए। आइए क्वेश्चन को डिटेल में समझते हैं। भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग और भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी ने पूर्वोत्तर उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए एक साझेदारी की है। स्टेम कार्यक्रम के तहत जो है friends I I M S F I E thirty चयनित उम्मीदवारों के लिए अठारह महीनों का उद्यमशीलता प्रशिक्षण कार्यक्रम पेश करेगा। इस कार्यक्रम में कठोर कक्षा शिक्षण, व्यवहारिक प्रशिक्षण, I I M S F I E में एनक्यूबेशन सहायता और व्यक्तिगत मार्गदर्शन जो है वो शामिल है। इस पाठ्यक्रम का उद्देश्य है इनोवेटिव एंड सस्टेनेबल इंटरप्राइजेस के विकास को बढ़ावा देना और प्रतिभागियों को टिकाऊ आजीविका बनाने में सशक्त बनाना। वहीं अगर बात करें हम सिडबी की तो इसे हिंदी में भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक कहा जाता है, जिसकी स्थापना 8 अप्रैल 1990 को हुई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। करंट अध्यक्ष और जो एमडी हैं फ्रेंड सिडबी के, उनका नाम है मनोज मित्तल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, विश्व न्याय परियोजना के कानून के शासन सूचकांक 2023 में भारत जो है ये किस स्थान पर रहा? तो आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option number B, seventy ninth rank पर रहा भारत विश्व न्याय परियोजना के कानून के शासन सूचकांक 2023 में। Friends, world justice project rule of law index 2023 के अनुसार भारत जो है ये 142 देशों में से सेवेंटी नाइन्थ स्थान पर रहा है, जो कि वैश्विक स्तर पर कानून के शासन में लगातार गिरावट को दर्शाता है। अगर बात करें शीर्ष तीन देशों की सूचकांक में तो नंबर वन पे है डेनमार्क, नंबर टू पे है नॉर्वे, नंबर थ्री पे है फिनलैंड। और फ्रेंड्स इस रिपोर्ट को जारी किया गया था विश्व न्याय परियोजना के द्वारा, ठीक है, इस सूचकांक को। एशिया में भारत का तीसरा स्थान रहा और इसमें नेपाल रहा 71 रैंक पे, श्रीलंका 77 और भारत का हमने देखा कि सेवेंटी नाइन्थ रैंक है। नेक्स्ट आपका प्रश्न है, देखभाल और सहायता का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये 2024 में हमने कब सेलिब्रेट करा?
हमारा right answer option number B है, 29 अक्टूबर को सेलिब्रेट करा गया international day of care and support 2024। अंतर्राष्ट्रीय देखभाल और समर्थन दिवस हम हर साल 29 अक्टूबर को मनाते हैं। किस लिए मनाते हैं? उन उपलब्धियों का सम्मान करने के लिए मनाते हैं जो कि देखभालकर्ताओं ने प्राप्त की है और देखभाल को बढ़ावा देने और सुधारने के लिए कानूनों और कार्यक्रमों को प्रोत्साहित करने के लिए ये डे मनाया जाता है। फ्रेंड्स, इस बार का जो इस दिवस का थीम था वो रखा गया था गरिमा के साथ वृद्धावस्था, वृद्ध व्यक्तियों के लिए देखभाल और समर्थन प्रणालियों को मजबूत करने का महत्व। तो क्वेश्चन में हमारी क्वेश्चन की टाइप है दिवस से जुड़ी हुई। तो अब मैं आपको अक्टूबर के आपके जितने भी दिवस वाले क्वेश्चन है ना अब तक के, वो सभी का एक बार क्विक एंड फास्ट रिवीजन करवाऊंगी, ठीक है। तो देखिए 2 अक्टूबर 2024 को हमने कौन सी गांधी जयंती सेलिब्रेट करी है? वन फिफ्टी फिफ्थ नंबर की। लाल बहादुर शास्त्री जी की जयंती भी हमने इसी के साथ सेलिब्रेट करी 2 अक्टूबर को। विश्व पशु दिवस हमने मनाया 4 अक्टूबर को। थीम क्या था? दुनिया उनका भी घर है। विश्व शिक्षक दिवस मनाया 5 अक्टूबर को। थीम था शिक्षा के लिए एक नए सामाजिक अनुबंध की ओर शिक्षकों की आवाज़ को महत्व देना। विश्व सेरेब्रल पाल्सी दिवस हमने मनाया है 6 अक्टूबर को। थीम था हैशटैग यूनिकली सीपी। विश्व पर्यावास दिवस मनाया है 7 अक्टूबर को और ये हर बार अक्टूबर के प्रथम सोमवार को सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार का थीम था बेहतर शहरी भविष्य बनाने के लिए युवाओं को शामिल करें। विश्व कपास दिवस 7 अक्टूबर को मनाया गया। 8 अक्टूबर को जो है फ्रेंड्स भारतीय वायुसेना ने अपना स्थापना दिवस मनाया है नाइन्टी सेकेंड नंबर का। किस थीम के साथ? भारतीय वायुसेना सक्षम, सशक्त और आत्मनिर्भर के साथ। नेक्स्ट है विश्व डाक दिवस, ये मनाया 9 अक्टूबर को और थीम था संचार को सक्षम बनाने और राष्ट्रों में लोगों को सशक्त बनाने के 150 वर्ष। वहीं हम राष्ट्रीय डाक दिवस मनाते हैं फ्रेंड्स 10 अक्टूबर को। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस 10 अक्टूबर को मनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया गया। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है ये 2 डे को मनाया जाता है, 11 मई और 12 अक्टूबर को। थीम है इस बार का पक्षियों के लिए कीड़े। स्तन कैंसर जागरूकता दिवस 13 अक्टूबर को मनाया गया। थीम था कोई भी स्तन कैंसर का सामना अकेले ना करे। विश्व मानक दिवस या फिर अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस आप बोल सकते हैं, ये 14 अक्टूबर को मनाया गया। विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को। थीम था बेहतर जीवन और बेहतर भविष्य के लिए खाद्य पदार्थों का अधिकार। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस जो कि 15 अक्टूबर को मनाया गया। वर्ल्ड एनेस्थीसिया डे मनाया गया 16 अक्टूबर को। थीम था वर्क फोर्स वेलनेस। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का जो 40वां स्थापना दिवस है ये 16 अक्टूबर को मनाया गया और राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की स्थापना 16 अक्टूबर 1984 को की गई थी। विश्व आयोडीन अल्पता दिवस हमने 2024 में 21 अक्टूबर को मनाया। विश्व श्रव्य दृश्य विरासत दिवस 27 अक्टूबर को मनाया। अंतर्राष्ट्रीय एनिमेशन डे हमने मनाया 28 अक्टूबर को। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रिलायंस इंडस्ट्री ने भारत में एक मजबूत एआई बुनियादी ढांचा स्थापित करने के लिए किसके साथ सहयोग किया? Right answer option number A है एनवीडिया के साथ।
तो फ्रेंड्स, मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्री ने अमेरिका की चिप निर्माता कंपनी जिसका नाम है एनवीडिया, इसके साथ मिलकर जो है भारत में एआई इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित करने की घोषणा की है। ये घोषणा एनवीडिया एआई समिट 2024 में मुंबई में की गई। इस सहयोग का उद्देश्य है भारत को एक प्रमुख बुद्धिमत्ता बाजार के रूप में स्थापित करना, जिसमें कि एनवीडिया की जीबी 200 सुपर कंप्यूटर तकनीक का उपयोग कर बड़े पैमाने पर एआई क्षमताओं का जो है तैनात करने की योजना बनाई गई है। नेक्स्ट आपका अफगानिस्तान ए ने अल अमरात क्रिकेट ग्राउंड पर किस टीम को सात विकेट से हराकर एसीसी पुरुष T twenty emerging team Asia cup जो है ये 2024 जीता है? Right answer option number B है श्रीलंका ए को हराकर जो है अफगानिस्तान ए ने एसीसी पुरुष T twenty emerging team Asia cup 2024 का टाइटल जीत लिया है। आइए डिटेल में देखते हैं। तो अफगानिस्तान ए पुरुष क्रिकेट टीम ने श्रीलंकाई ए टीम को सात विकेट से हराकर छठा जो है एसीसी पुरुष T twenty emerging teams Asia cup 2024 जीता है। एशियाई क्रिकेट परिषद ने 18 से लेकर 27 अक्टूबर 2024 तक ओमान में छठे एसीसी पुरुष इमर्जिंग टीम्स एशिया कप का आयोजन किया था। ये पहली बार था कि एसीसी पुरुष emerging team Asia cup T twenty प्रारूप में आयोजित किया गया था। फ्रेंड्स, अब मैं आपको एशियाई क्रिकेट परिषद के बारे में बता देती हूँ। तो एशियाई क्रिकेट परिषद की स्थापना 1983 में नई दिल्ली में एशियाई क्रिकेट सम्मेलन के रूप में की गई थी। फिर 1993 में एशियाई क्रिकेट सम्मेलन का नाम बदलकर एशियाई क्रिकेट परिषद कर दिया गया, जिसका मुख्यालय है दुबई में। अध्यक्ष है करंट में जय शाह और इसके अगले अध्यक्ष होंगे मोहसिन नकवी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय चुनाव आयोग ने आगामी झारखंड चुनाव के लिए किसे जो है ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी रहेगा, महेंद्र सिंह धोनी जो है फ्रेंड्स, इन्हें भारतीय चुनाव आयोग के द्वारा आगामी झारखंड चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कवर करते हैं तो झारखंड विधानसभा चुनाव 2024 में बड़ी जिम्मेदारी मिली है महेंद्र सिंह धोनी को। महेंद्र सिंह धोनी को विधानसभा चुनाव के लिए राज्य का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। महेंद्र सिंह धोनी जो है फ्रेंड्स, ये विधानसभा चुनाव में निर्वाचन आयोग की जागरूकता कार्यक्रम स्वीप का हिस्सा बनेंगे। महेंद्र सिंह धोनी मतदाताओं से वोट डालने की अपील करते भी नजर आएंगे। तो क्वेश्चन में हमारी टाइप है क्वेश्चन की ब्रांड एम्बेसडर से जुड़ी हुई, तो आइए पिछले आपके ब्रांड एम्बेसडर से जुड़े हुए क्वेश्चंस का रिवीजन करते हैं। तो मोटो जीपी इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर है शिखर धवन, तंबाकू नियंत्रण का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है पीवी सिंधु को। मुथूट पप्पाचन ग्रुप ब्रांड एम्बेसडर बने हैं इसके शाहरुख खान, गुड़गांव शहर के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं युजवेंद्र चाहल, सिट्रोएन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं एम एस धोनी, स्पेस इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं संजना सांघी, एवरेडी जो कि आपकी बैटरी कंपनी है इसके ब्रांड एम्बेसडर है नीरज चोपड़ा, बीपीसीएल के स्पीड पेट्रोल के ब्रांड एम्बेसडर है नीरज चोपड़ा, चेन्नई सुपर किंग्स की ब्रांड एम्बेसडर है कैटरीना कैफ, बंगाल के ब्रांड एम्बेसडर सौरव गांगुली।
घड़ी निर्माता रोडो की ग्लोबल ब्रांड एम्बेसडर बनी है कैटरीना कैफ। लेज की ब्रांड एम्बेसडर है एम एस धोनी। प्यूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर है मोहम्मद शमी। महिला फैशन ब्रांड डब्ल्यू की brand ambassador Anushka Sharma. Swaraj tractors की ब्रांड एम्बेसडर है एम एस धोनी। इन्फोसिस की ब्रांड एम्बेसडर है महिला tennis champion Iga Swiatek. ICC पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 जो है फ्रेंड्स, इसके ब्रांड एम्बेसडर थे युवराज सिंह, शाहिद अफरीदी और उसैन बोल्ट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज ने सी टू नाइन फाइव विमान के निर्माण के लिए टाटा एयरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का जो उद्घाटन है फ्रेंड्स की कहाँ पर किया? Right answer option number A है गुजरात के वडोदरा में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो प्रधानमंत्री मोदी जी और भारत ये जो है ये भारत के दौरे पर आए हुए हैं स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो सांचेज। इन्होंने संयुक्त रूप से फ्रेंड्स 28 अक्टूबर 2024 को गुजरात के वडोदरा में स्थित टाटा एडवांस्ड सिस्टम लिमिटेड की टाटा एयरक्राफ्ट कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है। ये कॉम्प्लेक्स सी टू नाइन फाइव सैन्य परिवहन विमान का अंतिम असेंबली लाइन प्लांट है। टाटा एडवांस्ड सिस्टम्स लिमिटेड का वडोदरा कॉम्प्लेक्स सैन्य विमानों के लिए भारत की पहली निजी क्षेत्र की असेंबली लाइन है। ये जो है ये 18 वर्षों के बाद कोई स्पेनिश प्रधानमंत्री भारत के आधिकारिक दौरे पर आया हुआ है और टाटा एडवांस्ड सिस्टम ने देश में 40 C two nine five medium lift सामरिक परिवहन विमानों के निर्माण और संयोजन के लिए Airbus defence and space Spain के साथ ये समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, किस संगठन ने बाकू अजरबैजान में यूएनएफसीसीसी की होने वाली कोप उनतीस की बैठक में पहले उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2024 को प्रकाशित किया है? Right answer option number A रहेगा आपका यूएनईपी ने। यूएनईपी जो है फ्रेंड्स इसे कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम। इन्होंने जो है बाकू अजरबैजान में यूएनएफसीसीसी की होने वाली कोप उनतीस की बैठक में पहले उत्सर्जन अंतराल रिपोर्ट 2024 को प्रकाशित किया है। इस रिपोर्ट में इस बात पर प्रकाश डाला गया है कि यदि देश वर्तमान पर्यावरण नीतियों को बनाए रखते हैं तो वैश्विक तापमान पूर्व औद्योगिक स्तर से 3.1 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएंगे। जी ट्वेंटी देशों ने वर्ष 2023 में वैश्विक उत्सर्जन में 77 परसेंट का योगदान दिया है और इनमें छह सबसे बड़े उत्सर्जनों की वैश्विक उत्सर्जन में 63 परसेंट भागीदारी है। वहीं अगर हम बात करें यूएनईपी की तो इसका मुख्यालय है नैरोबी, केन्या में। स्थापना इसकी 5 जून 1972 को की गई थी। कार्यकारी निदेशक है इसके इंगर एंडरसन।
फ्रेंड्स, इस रिपोर्ट में जो कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आपको बताए गए हैं उनके बारे में आपको बता दूं तो वर्ष 2022 में भारत का प्रति व्यक्ति जीएचजी उत्सर्जन जो है ये 2.9 TCO2 E था, जो कि चीन और अमेरिका से काफ़ी कम है। विकसित देशों में प्रति व्यक्ति उत्सर्जन वैश्विक औसत से लगभग तीन गुना अधिक है, जबकि भारत, अफ्रीकी संघ और सबसे कम विकसित देश इससे नीचे हैं। 1.5 डिग्री सेल्सियस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वर्ष 2035 तक प्रत्येक वर्ष कम से कम जो है 7.5 परसेंट की कटौती आवश्यक है और वर्ष 2050 तक नेट शून्य लक्ष्य प्राप्त करने के लिए प्रतिवर्ष 900 बिलियन से 2.1 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर या फिर वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद का लगभग वन परसेंट की आवश्यकता जो है वो होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है हमारे आज के सेशन का, इसके बाद आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी और एंड में आपको बताऊंगी अपनी बुक्स और ऐप्स की ऐप के बारे में, तो वीडियो के साथ आप एंड तक जुड़े रहिएगा। किस राज्य में जो है एशियाई शेरों के लिए बरदा वन्यजीव अभ्यारण्य का उद्घाटन किया गया? Right answer option number D है गुजरात में। फ्रेंड्स, देवभूमि द्वारका के कपूडी चेक पोस्ट पर वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य और वर्धा जंगल सफारी के पहले चरण का उद्घाटन किया गया है, जिसका कि मुख्य उद्देश्य शासन पर बोझ कम करना है। इस वन्यजीव अभ्यारण्य में गुजरात में वन्यजीव पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। बरदा क्षेत्र में लगभग 192 वर्ग किलोमीटर में फैले इस वर्धा जंगल सफारी चरण वन में ऊंची और निचली पहाड़ियां शामिल हैं, जिसे कि अभ्यारण्य के रूप में नामित किया गया है। तो अब मैं आपको गुजरात से जुड़े कुछ Current Affairs के क्वेश्चंस करवा देती हूँ, ठीक है, जिसे आपका रिवीजन हो जाएगा। तो गुजरात ने अपना स्थापना दिवस मनाया है एक मई को। नेक्स्ट आपका किस राज्य में पीएम मोदी ने जन संचय जन भागीदारी पहल की शुरुआत करी? गुजरात में। अदानी ग्रीन एनर्जी ने गुजरात में कहा दुनिया का सबसे बड़ा नवीकरणीय ऊर्जा पार्क बनाया? खावड़ा में। गुजरात में कहाँ पे 5200 वर्ष पुरानी हड़प्पा बस्ती की खोज हुई? तो गुजरात के कच्छ में इसकी खोज हुई है। गुजरात की कांडला में दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट का अध्यक्ष नियुक्त किया गया किसे? सुशील कुमार सिंह को। किस राज्य की पूर्व राज्यपाल कमला बेनीवाल का निधन हो गया? गुजरात की। भारत में स्वच्छ ऊर्जा को अपनाने में कौन से दो राज्य सबसे आगे हैं? तो इनमें है कर्नाटका और गुजरात। IREDA ने गुजरात में कहाँ सहायक कंपनी की स्थापना करी? Right answer is GIFT City में। तो ये था हमारा आज का सेशन, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो फर्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन, भारतीय चुनाव आयोग ने आगामी झारखंड चुनाव के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेस्ट का, केंद्र सरकार ने किस वर्ष में जनगणना शुरू करने का फैसला किया है? फोर ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि वीडियो आपको कैसा लगा।
फ्रेंड्स, वहीं आपको बता दूं, अगर आपको हमारी ई बुक्स बाई करनी है तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको हमारी last nine month, last eight month, last seven month, last six month की Current Affairs की बुक मिल जाएगी, जीके जीएस की बुक मिल जाएगी जो कि रिसेंट में ही लॉन्च करी है। टॉप थाउजेंड क्वेश्चन है इसमें, पार्ट वन ये है, नेक्स्ट पार्ट भी आपको देखने को मिलेंगी अपकमिंग डेज में। इसके अलावा आपको separately monthly wise e books मिल जाती है हमारी Current Affairs की, Polity की बुक मिल जाएगी हमारी वेबसाइट पे, तो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और हमारी ई बुक्स आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में मिल जाती है। अगर आपको वीडियो का फ्री पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, Current Affairs By Ravi नाम से है, डेली बेसिस पे फ्री पीडीएफ दी जाती है। मोबाइल एप्लीकेशन हमने लॉन्च कर दिया अपना रवि जी के ऐप के नाम से, इसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे जाके आप टेस्ट लगा सकते हैं। टेस्ट के लिए आपको friends one time forty nine rupees जो है इन्वेस्ट करने रहेंगे। इससे आप वन ईयर तक फ्री Current Affairs का टेस्ट जो है वो लगा सकते हैं। केवल आपको एक बार ही फोर्टी नाइन रुपीज़ देने हैं और इससे आप पूरा एक साल तक फ्री टेस्ट जो है वो लगा सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पे हमारी फ्री पीडीएफ दी जाती हैं डेली बेसिस पे, Current Affairs की भी और स्टैटिक की भी। और खुशी की बात यह है कि आपको हमारी पीडीएफ जो है यहाँ पे बाइलिंगुअल लैंग्वेज में मिलती है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में फ्री पीडीएफ है, तो आप वो भी डाउनलोड करके यहाँ पे देख सकते हैं। जीके क्विज लगा सकते हैं, वीडियो कोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे कमिंग डेज में। काफ़ी सारा फ्री कंटेंट भी है, वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे। Current Affairs आपको देखने को मिलता है यहाँ पे और पेड ई बुक्स भी हमारी आपको यहाँ पे मिल जाती हैं, तो ज़रूर इंस्टॉल कीजिए और जिन्होंने इंस्टॉल किया हुआ है वो इसे अपडेट कर ले। ई बुक्स का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, कमेंट सेक्शन में मिलेगा, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। वहीं आपको ऐप का लिंक भी मिल जाएगा, ईजिली वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक और इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के साथ। Thank you so much for watching this video.